दोस्तों welcome to the channel knowledge in general मेरे नाम है Amit Kashyap और आज के इस quick episode में मैं आपको यह बताने वाला हूँ कि YouTube के thumbnail कैसे बना सकते हैं via using a best app उस app का नाम है Pixel Lab और दोस्तों यह Pixel Lab की app जो है यह आपको play store पे बहुत easily मिल जाएगी free of cost है और दोस्तों मेरी मानी है कि ऐसी app जो है यह mobile से ही सारा काम कर लेती है and this is an amazing app मैं इसी को यूज करता हूँ अपने thumbnail बनाने के लिए और इसके इसे features हैं जो आपकी creativity बढ़ाएंगे और depending upon your creativity आप अलग-अलग तरीकों से यूज कर सकते हैं मैं जो इसके best features जो है वो आपको बताने जा रहा हूँ तो फटा-फट जो है इस app को open कर लेते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि यह app काम कैसे करती है तो दोस्तों यह mobile की screen है मैं यहाँ project कर रहा हूँ अब आपको नजर आ रही होगी तो दोस्तों यह pixel lab का जो है यह logo आप देख रहे हैं इस पर click करेंगे तो यह इस तरह का interface है जो open होगा और दोस्तों बहुत simple तरीके से बताऊं तो यहाँ पर आप देखी का सबसे उपर जो three dots नजर आ रहे हैं आपको उस three dots पर मैं क्लिक कर रहा हूँ और click करके यहाँ पर आप देखी का image size image size में click कर लेता हूँ और यहाँ पर custom लिखा रहा है उस पर click करूँगा तो अलग अलग option मिल जाती है कि आपके इस चीज के लिए बैनर बना रहे हैं या फिर जैसे स्क्वेर पिचर बनानी है आपको या फिर अगर आपने YouTube थम्नेल बनाना है तो यहाँ पर mentioned है YouTube थम्नेल हम बनाने जा रहा है तो YouTube थम्नेल पर click कर लेंगे और इसको ok कर देंगे यह बहुत ही important है कि कई बार हम पूरी मैनत कर चुके होते हैं और finally बता चलता है कि यूट्यूब थम्नेल बनी नहीं सकता क्योंकि इसका picture ठीक नहीं है यह बिल्कुल perfect picture है यूट्यूब थम्नेल के लिए अभी यह जो new text लिखा रहा है इसको मैं यहाँ से उपर देखिए है डिलीट का option है मैं डिलीट कर लेता हूँ तो ग्रीन कलर का जो आप portion देख रहे हैं यह अब थम्नेल है हमारा अब इसको हम डिजाइन कैसे करेंगे वह जान लेते हैं अब दोस्तों एक बात को समय लेजिए कि थम्नेल जब आप डिजाइन करने लगते हैं तो उसके अंदर आपको दिमाग चलाना है कि it is actually in layers यह layers का काम हो रहा है यानि कि अभी सबसे पहली layer यह विली है अब इसके उपर आप देखेंगा इस layer को अगर में clear करना है यह layer का color चेंज करना है तो कैसे होगा आप इस interface में सबसे नीचे देख रहे हैं जो आप इस इंटरफेस में सबसे नीचे देख रहे हैं जो आप रहे हैं पिर ए लिखा हुआ है फिर उसके आके आप option दिखें इंसर्ट की option है और उसके आके layers बनी हुई है एक ब्लू कलर में आप दिख रही है आपको उस वाले व आप ऊपर कुछ भी काम कर चुके हैं कभी इस layer को आप चेंज कर सकते हैं अभी के लिए मैं इसको वाइट कर लेता हूं और एक और चीज अगर यहां पर देखिए option आ लिए image यहां पर given image भी है जो इसके inbuilt है और from gallery अगर आपने माल लिए कोई background आपको पसंद आ रहा है किस इसी की जो अगर मैं select कर लों देखिए बीचे उसी लोगो बन गया thumbnail का background वो बन गया so this is very easy यह वहां चीज जो आप बहुत easily perform कर सकते हैं अभी के लिए वाइट कर देते हैं so this is one thing यह आपको समझागा कि जो initial canvas है वह आप कैसा भी रखना चाहें उसको रख सकते हैं अब दोस कोई एक reaction दे रहे होते हैं उससर की photo होती है तो आपको कैसे डाल नहीं है वह simple चीज जो बीच में option है यह जो a text के साथ में option दिया हूँ है यह insert option है इसमें आप shapes डाल सकते हैं यहां पर mentioned है लेकिन इसमें आप देखेंगे stickers के साथ एक stickers अगर हम click कर के देखें तो यह stickers हैं ज मेरे phone के अंतर जितनी photograph से वह दिखा रहा है सो माली ची हम file manager पर चलते हैं और मैंने कुछ photographs यहां पर रखी हुई है तो जैसे के example के दोर पर मैं काम करता हूँ है मेरी photograph यहां से ले लेते हैं यह देखें एक मेरी photograph है यह वली तो यह जो दोस्तो photograph है इसका background विलकुल जो है ज इसे हैं जो objects हैं वह आप लाकर यहां पर रख सकते हैं अगर आपने पहले से decide कि हूँ है तो यहां पर आप रखके उनको यहां पर easily रख सकते हैं और इसमें यह भी बात है कि size जो है इसका बड़ा और small किया जा सकता है depending upon यहां पर already आ रही है options in fact tilt करना हो तो tilt भी किया जा स सकता है तो यह बहुत ही बड़ा feature है इसका तो आप supposedly जैसे मैंने यहां पर place कर दिया तो अब इसके बाद next side पर क्लिक करूँ अब हम इसके अंदर और कुछ करना चाहें तो वह भी कर सकते हैं text एक बार लिखके देख लेते हैं तो क्योंकि text के साथ साथ में आपको इसकी और better feature के बारे में बताऊंगा तो उपर जो आप plus का button देख रहे हैं वो plus के button को आप click कर दें plus के button को click करेंगा तो यहां पर text का box खुल गया है उस text के box पर मैं double click करूँगा तो उसके अंदर मैं enter कर जाओंगा यहां पर जो है I can enter any text मैं सबल लीजिए यहां पर लिखता हूँ example और इसको ok कर देता हूँ तो यहां पर example लिखा आगया अब बात हो जाती है text जो हम लिखते हैं यह बहुत attractive होना चाहिए तो उसके लिए क्लिक कर रखा है वह selected होगा तो इसके आसपास arrow बने आ रहे है उसके आसपास parameter बना रहे है अब नीचे चलते हैं ए पर क्लिक करेंगे यानि कि हम text चीज़े चेंज करनी है तो दोस्तों यहां पर option दिखी नीचे दे रखिया अलड़ी to back to front position relative size अब मालीजे size पर क्लिक करते हैं तो यहां पर हम इसको बड़ा कर सकते हैं से आप देखेगा और size को यहां से ok कर देंगे तो यह बड़ा हो जाएगा in addition to this उसको अगर हम थोड़ा चाहते हैं कि वो design दार हो तो यहां पर mentioned है color के अंदर भी है जो text हमने लिखा है उसका color आप क्या देने चाहते हैं मैं मालीजे black देने चाहता हूं या red देने चाहता हूं तो यहां से मैं मैं बात और scroll करूँ तो दोस्तों यहां पर option देखेंगे आप आती है font की तो यहां पर font भी हम जो है इसमें mentioned हुआ हूआ कि किस तरह कर रखना चाहरे हैं तो अलग-अलग font दे रखे हैं मानलीजे हमने यह ले लिया तो देखिए इस तरह से लिखा है उसके लावा यहां पर अगर आप चाहें इस particular example का background white कर देना या black कर देना वह भी बहुत easily possible है और इसके अंदर दोस्तों एक important चीज जो है वह यहां पर देखिए का जो मुझे बहुत cool feature लगा यहां पर देखिए का जो feature है stroke stroke पर मैं क्लिक करता हूँ तो आप यहां पर enable option आता है enable कर देते है तो stroke क meaning दोस्तों यह है जो example आप wording लिखी हुई देख रहे है इसके borders पर already एक लेयर आ जाएगी अब देखिए का कैसे यहां supposedly अभी ब्लैक है इसका मैं red select कर लेता हूँ तो आप देखिए का example जो लिखा रहता उसके borders पर जो है red कर रहता जो है वो lines आ गई है और उस line को जो है यहा हमने object place किया था उसको भी हम ऐसे यह चीज़ कर सकते हैं दिखिए यहां पर option दी हुई यह उस पर भी stroke stroke पर enable कर दिया माली जी मैं border चाहता हूँ मेरे black color क्यों हो और उसको मैं increase करको तो देखिए उसके borders बन जाए इस अमेजिंग आप यह विली आप के थ्रू आप अपना thumbnail बहुत बढ़िया तरीके से बना सकते हैं तो दोस्तों बाकी अगर मैं बात करो तो यह आपका creativity level है यह app यह जो thumbnail है वो आप कैसे बनाते हैं using these जो important यह smart stuff जो इसके अंदर दे रखे हैं उसको लेकर तो दोस्तों इ हुआ है